ओम शांति। आज 22 सितंबर 2022 है। मुरली हम सुनते हैं और मुरली सुनाते भी हैं, लेकिन मुरलीधर कैसे बनना है वो हम आज के Slogan से हम सुनेंगे। जिनका मुरली से प्यार हो वही मास्टर मुरलीधर है। जैसे किसी का किसी चीज़ या वस्तु से प्यार हो जाता है या उसी चीज़ के लिए वो रुझाव दिखाता है, मन का रुझाव हो जाता है, तो वो वस्तु जैसे उनके जीवन का अंग बन जाता है। उस वस्तु के बगैर वो रह नहीं सकता, जैसे उस वस्तु की आदत सी पड़ जाती है। ठीक इसी प्रकार से मुरली के प्रति मेरा प्यार होना, मेरा मुरली के प्रति रुझाव होना का अर्थ भी यही है कि मुरली मेरे जीवन का अंग बन जाए, जीवन का आधार बन जाए, मुरली के बगैर रह ना सके, मुरली जैसे कि आदत बन जाए। और मुरली को आदत बनाना माना मुरली को अपने जीवन में धारण करना। सिर्फ मुरली को नियमित रूप से सुनने मात्र न सुनना, परंतु इसी श्रद्धा से, इसी प्यार से सुनना कि जैसे कोई प्यार का पैगाम मेरे लिए आया हो, और उस प्यार के पैगाम को उतनी ही भावना से जीवन के अंदर उतारना, इसको कहा जाता है मुरली सुनना, मुरली से प्यार। और जब जीवन के अंदर मुरली के एक एक पॉइंट को हम धारण करते हैं, उतारते हैं, तो भले ही ये मुख बोले या न बोले, लेकिन वो जीवन की धारणा, मुरली की धारणा बोलने लगती है। इसीलिए उसी को ही मास्टर मुरलीधर कहा जाता है। सिर्फ मुरली सुनाने मात्र सुनाना, मुरली के पॉइंट्स को चिंतन करके दूसरों को के साथ शेयर करना, इसको मुरलीधर नहीं कहेंगे, क्योंकि जीवन में उतारा नहीं है, उसकी धारणा नहीं हुई है। जिस प्रकार से बाप दादा के एक एक महावाक्य जो मुरली के रूप से हम सुनते हैं, उसको महावाक्य कहते हैं, उसको वाणी कहते हैं। तो बाबा का महावाक्य ही मेरा वाक्य बन जाए, मेरा जीवन का एक एक कदम की कहानी बन जाए, तब मेरे मुख से निकलने वाले एक एक बोल जैसे मुरली के पॉइंट जैसा हो जाता है, और यही मास्टर मुरलीधर है। ओम शांति।